गुद बॉनिंग इस्ट्रोडेंट वेलकम तो लाइनिंग इजी साइंस क्लासे तो आज का जो टॉपिक है हमारा जैसे हमने कल आपको बताया था कि आज हम डिसकस करेंगे अपने experiments के ऊपर लाइक हम देखेंगे कि मेंडल ने कौन-गाश फेक्टर लेकि कैसे एकस्पेरिमेंट किया किया से ऑर जो पोर यह से निकालते हैं तो नहीं हम ini कि तो यह बात ही तो आपने करता है एक जीन एक जीन एक ने वन जीन लिया जो कि किसको कोड करता है हाइट को हाइट आफ पी प्लांट थीक है अब इसके दो अलियस होँगे हाइट के भी या तो आपका टॉल होगा या ड्वार होगा तो मेंडल ने क्या किया एक प्लांट टॉल लिया यानके प्यॉर टॉल लिया और एक लिया आपने प्यॉर ड्वार अगर मैं इसके एलियल्स की बात करता हूं तो हम इसको रिप्रिजेंट करते हैं कैपिटल टीटीज है और इसको करते हैं स्मॉल टीटीज है यह दो प्लांट यानकी यह क्या है पेरेंट्स इन दोनों का जब क्रॉसिंग करवाया हूं तब क्या रिजल्ट आया वह हम यहां पर देखेंगे इनहरीटेंस ऑफ वंजिर्यान कि उसने दो प्लांट लिये एक प्लांट जो एव्बन जैनेशन में वह टॉल था या वह दौर्ज था यह दोर्ट चेब इसकर के विटकमी बढ़ाओफ颜ाय था तो हम देखते हैं दूसरा फ्लांट क्या लिए होमोजाइगस ड्वार्फ होमोजाइगस मतलब क्या होता है सेम ठीक है टी और टी अब यह क्या चीज़ है आपकी यह है आपके पेरेंट्स पीवन जन्रेशन इसको हम बोलते हैं पीवन जन्रेशन अब क्या होगा अब इसलेज़ प्रता गैमेट का फार्मेशन तो एडρι को सी क्या निकलता है एक सींगल निकलता है और यहां से भी क्या निकलेएगत निकलेगा इन दौनों की क्या होगी होगी रोप्र il च्रो सकते हैं यह मिलके बनता है आपका टी टी अब मेंडल ने देखा कि जो यह प्लांट आया है यह कैसा आया है यानि कि यह इस जन्देशन को बनते हैं जन्देशन जो फश्ट जन्देशन होती है जन्देशन थे प्लांट सब्सक्राइब ऑल तो यानिकि जितने प्लांट तो मेंडल ने दिया किस अरे प्लांट नहीं का मतलब क्या है कि यह सीधा सीधा इंडिरेक्ट करता है इस वाले parent को यानि कि इसमें capital T है इसमें small T है तो इस capital T ने इस small T के expression को रोग दिया expression किसको बोलने ड्वार्फनेस को expression किसको बोलने है लुद को ठीक failure आया अपका फ्रस्ट लौब डॉमिनंसी यहीं से आया आपका फ्रस्ट लोव फ़स्ट लोगसमें दिया मेंदर दिया लौरओ Pronincकी क्या बोलता है यह दो amino क्या भोलता है किस को அ law of dominance भी बोलते हैं इसमें क्या होता यह यो क्या कहता है कि about communist will hide the expression of another factor एक फेक्टर दूसरे फैक्टर के expression को क्या कर देगा दोक देगा अबग्यक्ते जो फेक्टब जो रहा है फिरे लिए के expression को उसमेंसे जो भाड़ा वदाउस को हम बोलते हैं dominant factor और उसको बोलते हैं dominant और जो शेटा शुप चुका है जिसका expression गया उस वाले फैक्टर को हम बोलते हैं तो होगा क्या फिर यह विलता है हमारे dominant है और ये क्या वहां है और कल भी हमने वताया था आपको कि जो डॉमिनेंट होते हैं वह कैपिटल टी से रिप्रेजेंट करते हैं और इसमॉल को हम किसे करते हैं आपका फिसे ऐसिप के लिए तो यह एफ बन जनेशन उसमें निकाली और एफ जनेशन से क्या दिया इसाने लॉफ दॉमिनेंसी दिया कहते है कि वन फेक्टर विल हाइड दा एक्सप्रेशन ओफ एनोडर फेक्टर फेक्टर डामीनिंट फेक्टर फेक्टर विच थे तो जो ती तो यह एक्स्प्रेशन नहीँ तो यह कहला आपका रिस्तैस वी तहिए से अब बात आती है कि यह तो फ Seriously अब ऐस्टो जर्णेशन कैसे निकालेंगे देखों एफ टू जर्णेशन हम एफ बंजनेशन से निकालेंगे ठीक है और कैसे निकालेंगे मैं यानके सैल फिंग कहिने के बाद उसको इन ब्रीडिंग भी बोलते हैं याद रखना यह तंब भूलना मत देखो सेэल्फिंग और पॉलिणेशन करांगे के लिए ब्र зачем वर नेशन कर अधिकर अधिकर Яज्सकों क्या बोलते हैं पर fam ऌर क्या बोदे इन ब्रीडेंग हम अब निकालेंगे कौन सी जन्रेशन F2 जन्रेशन ठीक है देखो F2 जन्रेशन निकालने के दो तरीक है सबसे पहले क्या इस्टेप होता है गेमेट्स का फॉर्मेशन आप देखो यहां पर यह कंडिशन कैसी है यह कंडिशन आपकी हेटेरो जाइगस की है कि यह कंडिशन कैसी है हेटेरो जाइगस की है क्यों क्यों कि दोनम अलग है डिक है जब कंडिशन हेट्रो जाइगस की होती है तब अधर कितने गेमेट्स निकलते वह बहुत कि निकलते हैं अगर भाई T busy होता दोनम सरभ तो एक टी निकल आता ठीक है लेकिन यहांपर क्या है दॉनों ही क्या है आपके अलगे लगें तो गयमेट्स बने गयमेट्स कैसे बने और टी इसके भी आ मेट्स बने सब्सक्राइब अब क्या गते हैं देखो इस वाली टीो एक बार इससे मैच कराते इसी वाली टी को एक बार इससे मैच कराते ठीक कर चलिक है तो क्या बना टी और ती वड है दोनों बन गए एक बार इसतने ओर T पिर यानि कि एफ टू जनरेशन में मेरे चार ऑफ स्फिरिंग बने कितने ऑफ स्फिरिंग रहे वाइन टू ट्री फूर अब देखते हैं कि करेक्टर कौन सा आया देखो इसमें दोनों ही डवल टी है तो यह प्लांट कैसा हुआ टॉल हो गया इसमें बड़ा कैपिटल टी है तो इसमें सिंगल ही लिए इसमंerve जिक पाहिन कावार कि लंऋ बिछतव है संड़ तो इसमें डॉल टी है तो यह एक प्लांट कैसा हुए फ़ॉप जू निकालते हैं जब हम हम रों निकालते हैं तो चार ऑंप स्पृिंग कितने बनते है तीन और द्वार्फ कितने वंते में इस रेशियो को बोलता हैं फीनो टाइप रेशियो फीनो टाइप रेशियो मतलब होता है फिजिकल अपीरेंस हम देख के बता सकते हैं इन और एक डौर यहाना कि टीन ओगाई टॉल और एफ्टू जन्रेशन निकालने एक तो ये तरीका क्या आप क्रॉसिंग करके दूसरा तरीका होता पुर्णिट स्कॉयर से है दूसरा तरीका क्या होता पूर्निट स्क्वार मैं इस मैं चैया होता है कि हम एक बॉक्स बनाते हैं बना लिया बॉक्स यहां पर लिखते हैं एफ टू यहां पर इस वाले कॉलम में लिखते हैं हम फर्स्ट वाला जो है अमारा पेर देखो यह इधाना हमारे का इनके गम 8-23 वाने यहां पर पेस्ट कर दिया और इस वाले के को किमनेए पेस्ट कर दिया इस वाण जिए सब्समारे टी ओर टी टी जुटए है आप देख रहे हो देखो इसमाएव चाहरी बनें एगे दो यह तो दोए ऐतुम है टॉज्त नो-टॉज टो फीनोटाइब टीटाइब रेश्यो च्रीच मोजा तो टीनुटाइब ताइब रेशियो वह क्या होता हमारा जीनो टाइब रेशियो अब जीनो टाइब रेशियो यहां से देख की निकालते हैं कि यह जो आफिस प्रिंग आई है इनका जो जीन का जो करेक्टराइजेशन है वह कैसा आए देखो इन चारों में डवल टी की ओल टी कितने है और टी टी अब यह देखतीया है यह कितने स् Limited डूंसी остав है और यह और यह आउन कररते हैं कि इसका जीन का और चेंट करते हैं इसमें कौन से कभिम plupart प्रिजेंट हैं तो नहीं है कितने प्रिजेंट हैं कितने होमोजाइगस यह वाला प्रिजेंट यह दो हमोजाइगस प्रिजेंट है और तुमसे पूछ लेते हैं तो यह आपका मोनो हाइब्रेट क्रोस प्रिजा जिसमें हमने बात करी वन करेक्टर की अब बात करते दूसरा ग्जामपल लेते एक और अग्जामपल तो आप इसमें और बताओ है है यह होमोजाइगस टॉल यह ट्रो यह जाएगस टॉल और यह द्वार अच्छा डॉफ डॉमीनेल समझ में आया अब लॉफ सेग्रीगेशन सेकंड लॉफ सेकंड लॉफ क्या बोलता है हमारा सेकंड लॉफ सेग्रीगेशन लॉफ सेग्रीगेशन बोलता है कि डूरिंग गैमेट फॉर्मेशन होता है जब गैमेट फॉर्मेशन होता है तो गैमेट only one factor को ही रिसीव करता है यान कि वह सेग्रिगेट सेग्रिगेट का मतलब होता है सेपरेट होना भाई अभी तुमने बताया जब मेरे पास दो टी टी थे तो यहां से क्या हुआ सेपरेशन हो रहा है इसको बोलते हैं लौफ सेग्रिगेशन यानि कि डियूरिंग गेमेट फॉर्मेशन औली वन गेमेट रिसीव रिसीव करेगा जहां तो सिमिलर कंडिशन है अगर बात करें हम जब कंडिशन है हेटरोजाइरस की हो हेटरोजाइरस की कंडिशन क्या होगा कि अगर यह कंडिशन है तो यहां से बाद वाने दोनों से यह मिट्रे डबल बाले वाले बस एक चृत को रिसीव किया वह करेक्टर किसका है इस छोटे टी ने एक चिवारार वह क्या है आपका ड्वार्फ यनंक intermediate नहीं बनाएं तो यह क्या कहलाता है लॉफ सेग्रिगेशन क्या कहलाता है कि तब फेक्टर ऑफ इच केरेक्टर सेप्रेट दा डिव सेप्रेट दूरिंग गैमेट फॉर्मेशन के दौरान एक ही फेक्टर सेप्रेट होगा उन दौनों में से एक ही निकलेगा ठीक है तो यह कहला था आपका लॉफ सेग्रिगेशन तो यह था आपका बाद अब मेंडल ने क्या दिजल्ट निकाले मोनोहाइब्रेट क्रॉस आपको समझ में आया मोनोहाइब्रेट क्रॉस से हमें यह पता चला कि जो एफवन प्लांट होती है एफवन जनेशन अगर निकालते हैं तो अरफन जनेशन पेल जो प्लांट आते हैं वो कि С कि हमनें किसके सिमलर होते हैं जो डोमीन पहले जांके जितने ब्लांट और सो थोता है ठीक है क्योंकि वहाँ पे पेरेंट एक टॉल एक ड्वार्फ टॉल मैं पता है वह क्या हमारा डॉमिनेंट है कि दूसरा क्या कहलाता है कि डाइट्ट में लेट्ट प्रोवाइट फी मेल जब रिजल्ट करतें यह पॉइंट मैं बात में समझाओं जब मैं रेशिप्रोकल प्रोश पढ़ाओं तो अभी आपको समझ मैं नहीं आएगा थोड़ा सा तो इसको अभी स्केप कर देटा हूं ठ तो जनेरेशन में तीन टॉल आते हैं एक ड्वार्फ आता है इसको हमेशा याद रखना और फीनो टाइब रेश्यों क्या होता है यह आपको याद रखना अब हम बात करेंगे लौ ऑफ इनहेरीटेंस ऑफ टू जी जानकि दो जीन का इनहेरीटेंस अब मैं दो जीन लूँगा तू जीन लूँगा ठीक है याद कि दो करेक्टर्स लूँगा मैं आप आप कौन-कौन से दो करेक्टर्स लूँगा वह आप देखो मैंने बाई दो करेक्टर लिए एक जीन लिया मैंने वन जीन शेप का लिया और सेकंड जीन किसका लिया मैंने शेप का लिया और एक लीडा कलर का ठीक है जैसा आपको पता एक जीन की दो फॉर्म होती है तो यहां पर एक फॉर्म होगी राउंड और एक फॉर्म होगी यल्लो और दूसरा क्या होगा ग्रीन अब इनके हम ऐलेल्स बनाते हैं तो यह दो जो हैं यह हैं आपके सब्सक्राइब और यह दो जो हैं आपके वो हैं आपके रिस हैसे अब बनाते हैं गैमेट्ट से बनाते हैं देखो राउंड का हो गया बड़ा आर ठीक है यह कोड किसको करेगा राउंड को छोटा और छोटा यह रिप्रेजेंट करेगा रिंकल्ड को कैपिटल य॰लो और स्मॉल y को डिगा उपको घ्रीर वाय को तो हम दो करेक्टर लेके देखते हैं इतना आपको समझने आ आया दो करेक्टर लेते हैं इस बार हम तो वई है वटने निकालेंगे फिर सेकंट जनेरेशन निकालेंगे है देखो आप पी वन जन्रेशन थी कहा है वन पेरेंट और यह क्यों साय सेकेंड पेरेंट कोडिंग आपको पता ही है और साइड में मैं लिख दूँ तो सबसे पहले क्या था गेमेट का फॉर्मेशन होता है यह अब लॉफ जैगरिगेशन देखो इन में से क्या हैगा सिंगल आठ इस में से जाएगा वाई ठीक है ऐसे ही इस में से चुटार और अब क्या होता है क्रॉसिंग होती है और कौन सी जन निकलती है जनर्रkey वाई तो ये जनर्रेशन निकली आगो हम कैसे बताब करेंगे कि जुई जो प्लांटीर ने जो हुआ उसका उसका स्थ देखो इन दोनों को देखना यहां पर आघर है तो बड़ा अमारा डॉमीनेंट pioneer यह यह है तो राउंड है क्योंकि बड़े आए ने के जो करेक्टर को चपा दिया ऐसी बड़े भाई ने भी को चुपा दिया तो बड़ा छोट से लिए एल्लो तो जितने भी प्लांट साँगे एन्च आडी यल्लो एल्लो अब सेकंड जन्रेशन कैसे निगालते हैं विच वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट कि बही सेकंड जन्रेशन कैसे आएगे अब देखना हो सेकंड जन्रेशन से यह आती है एक तो फ्रेंट्स ले लिए हमने ठीक है स्टिंट्स लेंगे हम कैसे बनाएगे कि देखो और एफ टो जन्रेशन कैसे निकालेंगे जो इसमें यह मैंसर चलेगा उन्रेज स्टे श्टाइब चुलेगा इसमें रहान से देखना देखो और डि Scr क्या करो तुम कि इस आर को एक बार इस वाई के साथ ले लो ठीक है इस आर को इस वाले वाई के साथ ले लो छोटे वाई के साथ फिर इस वाली आर को एक बार इस वाले आर के साथ ले लो वाई के साथ और बच्चा कौन साब का आर और स्मॉल वाई चार गेमेट्स फर्स्ट यह दो चला दाना को इस वाले से यह बना चार इदर बने और चार यह आपके इस से बनेंगे तो तोटल कित्रें होगा और आठ से मैं कैसे निकालं लूए और मैं पूनिट स्क्वाइर मेसर से आप Δेख लो है कि देखो हमारे पास चार जोबूना दो आपके लिए कि यह थोड़ा सा ट्रिक्वी ए ठीक है 1 2 3 4 यहां पर क्या लिखते हैं हम F2 क्या क्या आए थे गैमेट्स क्या क्या आए थे यही गैमेट्स आए थे ना और चार उस प्लांट्स क्या थे तो एंग चारों को हम इधर लिख देंगे और वाई और उस प्लांट के चार को हम इधर लिख देंगे सेम ही हैं दौनों बहुत इंपर्डेंट्स बचार यह आज की देखो आप अब हम निकालते हैं अपना F2 जर्णी तो सबसे पहले इसका मैच इससे कराएंगे फिर इसका मैच इससे इसका मैच इससे इसका मैच इससे यह वाले इसके लिए रो के लिए तो इस प्यक्याश्स से कर आते हैं तो देखो यह के साथ आगया यह यह के साथ आ जैसा है विलकुल वैसा ही नहीं के साथ जाएगा और यह वाई है स्मॉल वाई उसके बाद यह कि स्टेपल को हम यह से प्रिल कर लेंगे ये हो गया complete अब ये वाला ry इसके साथ चाहेगा ये वाला ry फिर इसके साथ ऐसे हम complete करेंगे और यहां पर थोड़ी सी भी गलती आगई तो जो रेश्यू निकालते हैं हम वो गलत निकलेगा यह बड़ा ध्यान से करना पड़ता है हमको ठीक है अब ये complete हो गया अब ये वाला इससे हम इसको मैच कराएंगे इसका मैच फिर इससे इस वाले को अरब के लिए धीक है लाक्त का बस्ता हमारा यह तो आर आ है वाई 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 आर आवाई वाई वाई अ और यह लास्ट में तो वाई वाई ठीक है अब निकालते हैं क्या फीनो टाइप रेशियो यानि कि कितने हमारे या यलो आए और जीनो टाइप रेशियो देखो सबसे पहला यह इसमें दौनों ही बड़े आरे तो बड़े आर के लिए क्या हुता है इसा राउंड और यह क्या है यलो टीक है अब देखो क्यों यहां दोनों ही कैपिटल आ रहे हैं तो राउंड यलो अब यहां देखना डवल आ रहे तो राउंड तो हो गई लेकिन यहां आई और स्मॉल वाई और कैपिटल वाई है तो कैपिटल वाई ने स्मॉल वाई के करेक्टर को क्या कर दिया दवा दिया जिसकी वड़ Everything ग्रीन एक्सप्रेस नहीं हुआ और क्या क्एठरिस होग्या यल्लॉ तो राउंड यल्लॉ ठीक है इसमें भी round yellow और इसमें भी round yellow इसमें देखिए दोनों ही round yellow ये भी round yellow और ये भी आपका round yellow क्योंकि capital आ रहा है और capital वाई है बस आपको ये देखना है capital Y और capital R किसमें आ रहा है आप easily से बता दोगे क्योंकि आपको पता है वो dominant है अब इसमें देखना कि ये दो आर दो small y है तो round तो होगा क्योंकि capital R है अब दोनों ही small y है small y के लिए क्या ग्रीन तो round green यहाँ पर क्या होगा round yellow यह क्या होगा round green round क्यों होगा क्योंकि बढ़ा रहें green क्यों होगा क्योंकि दोनों ही small y है इसमें देखो round yellow इसमें देखो round green अब इसमें देखना कि दोनों ही small r है जब small r होता है तो क्या होता है wrinkled तो एक character कैसा हुआ wrinkled और wrinkled yellow क्योंकि दोनों ही capital y है इसमें wrinkled yellow इसमें wrinkled yellow अब इसमें दोनों ही capital दोनों ही small है y भी small है और r भी small है तो wrinkled green ठीक है अब इन चार factor के अलावा भी तुम्हें कोई और factor दिख रहा पांच मां नहीं दिख रहा ना तो हम phenotype ratio का से नकालत इन देखकर नकालते हैं तो देखो राउंड य यल्लो कि राउंड य वं कितने हैं ऐसे कितने plant हैं जो round yellow है तो गिल लेते हैं एक, दो, तीन, चाफ, पांच, छे, साथ, आठ, नौ तो नौ हमारे हैं round yellow round green कितने है तो round green आपके एक, दो, तीन, round green आपके तीन है ठीक है अब wrinkled yellow कितने है wrinkled yellow देखो, wrinkled yellow एक, तो यह रहा, एक, यह रहा, एक, यह रहा, तीन wrinkled yellow है और wrinkled green कितने है एक, तो यह है आपका phenotype ratio phenotype ratio, क्या है phenotype ratio 9 ratio, 9 ratio, 3 ratio, 3 ratio, 1 इनको जो आप total count करोगे तो आपके कितने बनेंगे 16 और यहां पर भी कितने देखो 16 ही होंगे तो एक जीन का मैं जब कर रहा था तो एफटू में कितने आ रहे थे वो ट्रेक्स देखेंगे अब बात करते हैं जीनो टाइप रेशियो सर कैसे निकालेंगे जीनो टाइप हम कैसे याद करें इसमें तो जीनो टाइप रेशियो बच्छा आपको याद करना पड़ेगा और जीनोटव essence क्या करना पड़ेगा याद करना पड़ेगा आपजील के आपको खाल प्रिक्स ऑशा थोड़ा छी रिक्स बताएं neural Tem 91 स्थे फेनोटव थक देखा था था थो आपने देखा क्या मोनो हाइभृड क्रॉज देखा तचाई वीवारे मैं समझा ठीक या किया है क्या मॉनो हाइभक्रीड क्रॉस होता है थी कल हम देखेंगे love independent असओ मैंट इसके ग्रिजल तरह को यह एक यह जामिनेंट अ cá this ऑब कंदेंसों मेटो फिरいい अलास्ट वाला बाकी 15 आप देख रहे होंगे तो किसी में डॉमिनेंट होगा एक में रिस ऐसे होगा लेकिर लाश्ट वाले में तो डॉनों ही रिस ऐसे वह तो यह आपका डा हैब्रेट क्लोस के लिए फी नो टाइब रेशियो अब अगर बात आती है जीनो टाइब कर हम सीखेंगे कि हम जीनो टाइब रेशियो इसके लिए कैसे निकालते हैं जब हम छोटी संख्या है हमारे पास चार चार ही आप स्परिंग है तो हम देख के बता सक सब्सक्राइब लेना तो यह चीज़ें तो फिर जिंद्र कभी आप भूलोगे नहीं तो आपकी निया पिक्स का ले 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 लेना ठीक है तो यह सब कर ले ना और बाकित अभी हैनिया है फिर हम कर देखेंगे टेस्ट क्रॉस क्या होता है ठीखेंगे Tr Yap हैभरेक्ट क्रॉस क्या होता हैом हं कैसे निकालते हैं तो ये था आज के लिए बस और कुछ worshiping साहं जो आप गशे कर सकते हो तो आज के लिए बना भैंफ यूँ चैनल को शबस्क्राइब जुरूर देना वीडियो को लाइक कर देना से जरूर कर देना अपने दोस्तों तक और यह जो टॉपिक्स है वह आप अच्छे से समझ जाओगे तो आज के लिए बस इतना ही थैंक्यू